redmi mobile me app को हाइड kaise kare? हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, अगर आप redmi का फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं, redmi का किसी भी मॉडल का फ़ोन आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप अपने redmi phone के अंदर आप किसी भी ऐप को कैसे हाइड कर सकते हैं, जैसे कि Instagram, Snapchat, M X player, YouTube, Facebook, WhatsApp, Chrome या फिर प्ले स्टोर या फिर गैलरी। तो इन सारे एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हैं redmi के फ़ोन में आप कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखें। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो redmi के फ़ोन में ऐप को हाइड करना काफ़ी आसान है। देन यहाँ पे मैं आपको सबसे आसान तरीका बताऊँगा हाइड करने का, ठीक है। तो देन सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के सेटिंग खोल लेना है, ठीक है। सेटिंग ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको मिलेगा। देन यहाँ पे आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, ठीक है। अब नीचे स्क्रॉल करेंगे ना तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जिसका नाम होगा ऐप्स, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऐप्स वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है हाइड ऐप का ऑप्शन मिलेगा, जो अभी यहाँ पर नहीं दिख रहा है। लेकिन अगर आपके पास जो है पुराना मॉडल है redmi का तो उसमें आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके पास नया मॉडल है, अगर यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो आप बैक आइए और redmi के फ़ोन के अंदर सेटिंग में आने के बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है हाइड ऐप, ठीक है। आप यहाँ पर हाइड ऐप जैसे ही सर्च कर लेते हैं तो आपके सामने जो है हिडिंग्स ऐप का सेटिंग आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो सब के सब यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कि व्हाट्सएप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, यहाँ पर और भी फेसबुक है, ठीक है। इस तरीके से सारा एप्लीकेशन आ चुका है। अब क्या करना है, ध्यान से देखिए। यहाँ पर अब आपको जो है यहाँ पे जिस भी एप्लीकेशन को हाइड करना है उसे आप कर सकते हैं। जैसे कि मुझे इंस्टाग्राम करना है तो मैं इंस्टाग्राम को सिलेक्ट किया। अब मुझे फेसबुक करना है तो फेसबुक को मैंने सेलेक्ट कर लिया, स्नैपचैट को भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और सेलेक्ट करने के बाद जो हमारा एप्लीकेशन है वो यहाँ पे हाइड हो चुका है। चलिए मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी जो है इंस्टाग्राम, फेसबुक और भी एक एप्लीकेशन नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो अब मान लीजिए आपने हाइड तो कर दिया है, लेकिन उस हाइड किए हुए एप्लीकेशन को दोबारा आप देख कैसे सकते हैं। तो देखने के लिए आपको क्या करना है, खाली स्क्रीन पर इस तरीके से ऐसे जूम करना है, इस तरीके से, ठीक है। ऐसे कीजिए और क्लिक करते ही दोस्तों जो यहाँ पर जो है आपका हाइड किया हुआ एप्लीकेशन रहेगा वो यहाँ पर दिख जाएगा, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। अब क्या कर सकते हैं, इस एप्लीकेशन को यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं। देन अगर आपको मान लीजिए फिर से आपको अनहाइड करना है तो फिर से सेम सेटिंग में आइए और यहाँ से इन सारे सेटिंग को बंद कर दीजिए। तो जो आपका पीछा हुआ यहाँ पर हाइड एप्लीकेशन रहेगा वो यहाँ पर अनहाइड हो जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। इस प्रकार से आप हाइड किए हुए एप्लीकेशन को ढूंढ सकते हैं और आप अपने redmi के फ़ोन में एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।